न पूछो ज़माने से कि क्या हमारी कहानी है, हमारी पहचान तो सिर्फ यह है कि हम हिंदुस्तानी हैं। मैं श्रेया लोखंडे, कक्षा आठवीं की छात्रा, गणतंत्र दिवस इस विषय पर अपने विचार प्रस्तुत करना चाहती हूँ। 15 अगस्त 1947 को हमारा भारत देश ब्रिटिश शासन से आज़ाद हुआ था। हालाँकि भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। तब से हर साल हम गणतंत्र दिवस बड़े ही धूमधाम से मनाते हैं। हमारे देश का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को हमारे संविधान का जनक माना जाता है। हमारे देश को स्वतंत्र और गणतंत्र बनाने के लिए अनेक स्वतंत्रता सेनानियों ने अपने जीवन का बलिदान दिया है। देश इनके समर्पण को कभी नहीं भूल सकता। स्वतंत्रता प्राप्त होने के बाद हमारे देश ने बहुत प्रगति की है, परंतु आज भी हमारे देश में आतंकवाद, भ्रष्टाचार, बेरोजगारी, असमानता क्यों है? संविधान हर किसी को अपने अधिकार के लिए लड़ना सिखाता है और यह बताता है कि कानून की नज़रों में सभी एक समान होते हैं। हम सभी उन अधिकारों का जो संविधान से प्राप्त हुए हैं उनका सम्मान करते हैं। संविधान के नज़रों में लड़का लड़की समान होते हैं और समय के साथ यह माना भी जा रहा है। हालांकि कुछ क्षेत्रों में अभी भी लड़कियों को शिक्षित होने का अधिकार नहीं दिया जाता है। जिस कानून की हम इतनी इज्जत करते हैं, वही जब रिश्वत लेकर गुनहगारों को आज़ाद कर देता है जो हमारे संविधान के खिलाफ है। आओ हम सब मिलकर उन समस्याओं से हमारे देश को आज़ादी दिलवाएं। आखिर में कहना चाहूँगी कि पानी न हो तो नदियाँ किस काम की, आंसू न हो तो आंखें किस काम की, दिल न हो तो धड़कन किस काम की, अगर हम वतन के काम ना आए तो ज़िंदगी किस काम की, तो ज़िंदगी किस काम की। धन्यवाद।
खुद को समझाओ द्वारा प्रज्ञा पाटिल, कक्षा दसवीं। जब मन खुद में उलझता जाए, जब राह में पत्थर चुभते जाए, जब कोशिशें हर नाकाम लगे, जब खुद ही पर सवाल उठे, जब चाह तो हो पर कुछ कर ना पाए, जब दिल में शोर जुबा खामोश रहे, तब खुद को हम कैसे समझाए। अपने सपने सजाओ, नई उम्मीद जगाओ, खुद पर अपना विश्वास बढ़ाओ, दर्द दुख सब भुलाओ, हिम्मत से अपना कदम बढ़ाओ, सफलता का झंडा लहराओ, ऐसे तुम खुद को समझाओ, ऐसे तुम खुद को समझाओ। धन्यवाद।
महात्माओं को नमन द्वारा ओम योगेश अभंग कक्षा आठवीं। न हिंसा न असत्य, न शस्त्र न अस्त्र, दिलाई हमें आज़ादी अंग्रेज़ों से उन महात्माओं को नमन। जाने कितने बलिदान दिए, जाने कितने अन्याय सहे, जिन्होंने दिया तोहफा आज़ादी का वतन को, उन महात्माओं को नमन। आज भी खून खौलता है जब शहीदों की कुर्बानी को याद करे, देश के लिए मर मिटने को जो तैयार थे, उन महात्माओं को नमन। धन्य है यह वतन जिसकी मिट्टी में आपने जन्म लिया, ऋणी है यह देश आपके बलिदानों का, आज़ादी के लिए जो लड़े उन महात्माओं को नमन। धन्यवाद।